4 जून को लोकसभा चुनावों के परिणाम आने हैं। राजस्थान में भी चर्चाएं बड़े उलटफेर की है और अगर ऐसा हुआ तो बड़े सियासी उठक-पटक की भी बीजेपी में संभावना है। ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि क्या वसुंधरा राजे सिंधिया फिर से खुद के लिए आवाज उठाएंगी? क्या वे पार्टी फोरम से अपना पक्ष रख पाएंगी कि उनकी मौजूदगी में लगातार दो बार क्लीन स्वीप करने वाली बीजेपी को इस बार क्या हुआ? राजस्थान में अलग अलग एजेंसियों के चुनावी सर्वों के दावे भी अलग अलग आ रहे हैं, लेकिन 6 से 8 सीटों पर बीजेपी को नुकसान नजर आ रहा है। राजस्थान के साथ ही अन्य राज्यों में भी बीजेपी को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। खासतौर से जिन Hindi पट्टी राज्यों में बीजेपी 2019 में अपना सर्वोच्च प्रदर्शन कर चुकी थी, उन्हीं राज्यों में बीजेपी सीटें इस बार खोती नजर आ रही है। बीजेपी का मिशन साउथ भी कहीं ना कहीं चरमराता हुआ दिखा है इस बार। और चुनावों से पहले आपसी झगड़ों को लेकर बदनाम इंडी गठबंधन ने बीच चुनाव मोर्चा बेहतर तरीके से संभाला है। ऐसे में चर्चाएं हैं कि अगर केंद्र में सरकार बनाने के लिए बीजेपी को सहयोग सहयोगी दलों की जरूरत नहीं पड़ी तो हाशिए पर लाए गए बीजेपी के कद्दावर नेता बीजेपी फोरम से आवाज उठा देंगे। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे भी एकाएक सक्रिय हो गई हैं। वे दिल्ली में बैठकर अब देश की एक एक सीट का फीडबैक ले रही हैं। मोदी और वसुंधरा राजे की अदावत को कोई नहीं भूला है और उसका परिणाम ही था कि राजे को विधानसभा चुनाव बाद राजस्थान के सीएम पद से वंचित रहना पड़ा। वसुंधरा राजे को राजस्थान में सबसे लोकप्रिय नेता के तौर पर भी देखा जाता है और यही नहीं, राजे को क्राउड पुलर नेता माना जाता है। लेकिन इस बार वसुंधरा राजे को पूरी तरह से लोकसभा चुनाव से दूर कर दिया गया, जबकि पिछले लोकसभा चुनाव में वसुंधरा राजे को स्टार प्रचारक के तौर पर अन्य राज्यों में भी भेजा जाता रहा है। सूत्रों के मुताबिक इस बार पार्टी ने वसुंधरा राजे का कार्यक्रम ही नहीं बनाया, बल्कि पूरे देश में बीजेपी के लिए वोट मांगने वाली वसुंधरा राजे इस बार राजस्थान के लोकसभा चुनाव में बिल्कुल सक्रिय नजर नहीं आई। बस बारां झालावाड़ की सीट पर वे प्रचार करती नजर आई, जहां पर उनके बेटे दुष्यंत सिंह चुनाव लड़े थे। अब चर्चा है कि वसुंधरा राजे 4 जून को बड़ा धमाका कर सकती है। जयपुर ग्रामीण, चूरू, कोटा और बाड़मेर सीटों पर अगर बीजेपी हारी तो वे पार्टी फोरम से सवाल जरूर उठाएंगी। लेकिन अब बात आती है कि अगर वसुंधरा राजे को विद्रोह करना होता तो पहले ही क्यों नहीं कर दिया। लेकिन सियासी पंडित वसुंधरा राजे के धैर्य की वजह दुष्यंत को केंद्रीय मंत्री की कुर्सी तक पहुंचाना बता रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक शीर्ष नेतृत्व ने वसुंधरा राजे से चुनाव में खामोश रहने को लेकर एक कमिट किया है कि दुष्यंत को नए केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल कर लिया जाएगा।
राजस्थान में अगर जयपुर ग्रामीण सीट बीजेपी हारती है तो सबसे ज़्यादा मुश्किल सीएम भजनलाल की खड़ी होगी। खुद भजनलाल के गृह क्षेत्र भरतपुर में भी बीजेपी की सीट फंसती नजर आ रही है। ऐसे में चर्चा है कि या तो मुख्यमंत्री या फिर प्रदेश अध्यक्ष की सीट के लिए वसुंधरा राजे पार्टी फोरम से मांग उठा सकती हैं। पीएम मोदी ने एमपी के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान को तो चुनाव प्रचार में कई जगह अपने साथ रखा, लेकिन वसुंधरा राजे को पूरी तरह इस बार साइड लाइन कर दिया, जबकि राजस्थान के तमाम प्रदेश स्तरीय नेताओं को पूरे देश में कैंपेन के लिए बीजेपी ने जिम्मेदारी सौंपी है। राजस्थान के पहले दूसरे चरण में वसुंधरा राजे को कुछ प्रत्याशी बुलाना तो चाहते थे, लेकिन राजे का कार्यक्रम ही नहीं तय हो पाया। तीसरे चरण में यूपी, एमपी और महाराष्ट्र के चुनाव में वसुंधरा राजे को भेजने की चर्चाएं तो चली थी, लेकिन बाद में ऐसा क्या हुआ कि वसुंधरा ने पूरे चुनाव से दूरी बना ली या फिर पार्टी ने ही खुद वसुंधरा में इंटरेस्ट नहीं लिया, कुछ स्पष्ट नहीं हो पाया है। तो 4 जून के बाद ही पता चल पाएगा कि राजे के राजे की राजनीति खत्म होगी या वे अपने तर्कश में से कोई नया तीर निकाल पाती हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।